हेलो हैं ਕੀ कह दे ਇਹ ਝੂਠ ਹੈ ਕੱਲ ਤੇ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਸੀ।
कसम।
ओए तुम्हारी शादी हुई भी है? मैं जाके ऐसा प्रेशर डालती हूँ जिसने एक बच्चा करना होता है ना तीन चार बच्चे कर लेता है प्रेशर में आके।
हनीमून पे तो जाने दो उनको।
तो चले जाए हनीमून पे मैं कौन सा उनकी गाड़ी के आगे लेटी हूँ? दुआ के साथ दवा की भी ज़रूरत होती है। मेरा एक बहुत अच्छा हकीम वाकिफ है। ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਛੋੜ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੁਜ਼ੈਫਾ ਹੈ ਇਹਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋਇਆ ਹੈ।
लेकिन मैंने एक kaamwali का पॉडकास्ट किया था, उसके नौ बच्चे थे, फिर भी वो कह रही थी कि मुझे सच्चा प्यार नहीं मिला।
मेरा तजर्बा कहता है कि ਝੂਠ ਬੋਲਦੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਕਮੀਨੀ ਕਿਸੇ ਥਾਂ ਦੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to podcastic और मैं हूं आपका होस्ट Umar Saleem. दोस्तों आज है हमारी किस्मत चमक आई, क्योंकि तशरीफ़ लाई हैं पुराने मोहल्ले की हमसाई, नाम है इनका शबाना Aunty. तो चलिए शुरू करते हैं आज की कार्रवाई।
ਮੇਰੀਆਂ ਇੰਨੀਆਂ ਤਾਰੀਫਾਂ ਤੇ ਕਮੇਟੀ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਾਈ।
<laughs> देखिए ताई जी, मुझे बस ये कमेटी का हिसाब किताब समझ में नहीं आता तो इसलिए।
लो क्या फ़ायदा तुम लोगों की डिग्रियों का जब तुम लोगों को सीधा सीधा जमा तफरीक नहीं करना आता। अपने ज़माने की मैंने आठ जमातें पढ़ी हैं और वो इस ज़माने की सोलह जमातें बनती हैं। ਵੱਡੇ आए ग्रेजुएट जो भी है ਕੀ फ़ायदा?
ग्रेजुएट नहीं, मतलब हमें फ़ायदा है कि नहीं, आपको क्या फ़ायदा है इसका?
मेरा मेरा फ़ायदा ही फ़ायदा है। पहली कमेटी मैं रख लेती हूँ, सौ ज़रूरत की चीज़ें आ जाती हैं। अपनी बेटी का जहेज़ बनाना शुरू भी कर दिया है मैंने। मेरी बेटी
यार आपकी बेटी तो अभी बहुत छोटी है, मैं छः सात साल की है।
मेरा ਪੁੱਤ ਤੂੰ ਤੇ ਵੱਡੇ ਹੋਣਾ नहीं, पर लड़कियों का क्या है, कब जवान हो जाए क्या पता चलता है। आज गोद में है, कल स्कूल में है, परसों ससुराल में है।
नहीं, मेरा कहने का मतलब है कि आप यही पैसे उसके अच्छी तालीम और तरबियत पर भी लगा सकती हैं ना, उसके जहेज़ पे क्यों लगा रही हैं?
मैं तो उसकी तालीम पे लगाना चाहती थी, लेकिन वो अल्लाह के एक नेक बंदे का मैंने कलाम सुन लिया, फिर मैंने अपना प्लान कैंसिल कर दिया।
कौन सा कलाम?
वही ਅੱਜ ਧੀ ਸਕੂਲੋਂ ਹਟਾ ਲੈ ਉੱਥੇ ਡਾਂਸ ਕਰਦੀ ਪਈ ਏ।
ओ यार खुदा का खौफ करें यार, वो कोई बंदा है? वो तो बच्चियों को लेके, बेटियों को लेके हमारे माशरे में बहुत ही मनफी सोच को परवान चढ़ा रहा है यार। खुदा का खौफ करें। हमारी बेटियां कुछ बनना चाहती हैं, दीनी तालीम के साथ दुनियावी बहुत ज़रूरी है। कोई बिज़नेस करना चाहती है, कोई आईटी की फील्ड में जाना चाहती है, कोई आर्टिस्ट बनना चाहती है, कोई स्पोर्ट्स में अपना नाम बनाना चाहती है।
मेरी बात सुनो, इस पर वो फरमाते हैं ਜਿਹੜੀ ਖੇਡੇ ਗੇਂਦ ਤੇ ਬੱਲਾ ਉਹਦੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਪੱਕੇ।
बस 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 प्लीज़ आगे कुछ मत बोलिएगा वरना मैं मेरे से बदतमीज़ी हो जाएगी।
मुझसे तुम तरबियत की बात कर रहे हो, खुद अपने आप को देखो, तुम्हारे माँ प्यो ने तुम्हें ये तरबियत दी है कि बड़ों से कैसे बात करते हैं, दूसरों को नसीहत खुद मियाँ फसीहत।
अच्छा देखें, I am sorry for my tone, लेकिन आप बात बहुत गलत कर रही थी। Let's just change the topic यार, इस पर बात नहीं। ये बताएं कि आपकी लाइफ में आजकल क्या चल रहा है?
मुझे छोड़ो, वो जो खाला बल्कीस नहीं थी गली की नुक्कड़ पे रहती थी, उनका बेटा लव मैरिज के नाम पर औरत को घर ले आया।
व्हाट?
लड़की अस्तगफिरुल्लाह तौबा अस्तगफिरुल्लाह, लड़के से छः साल वड्डी है और सुनने में आया ज़ात की भी नहीं है, ज़ात भी अलग है इन लोगों की।
तो इसमें क्या मसला क्या है? मसला मुझे बताएं।
हाँ हाय, अगर तुम्हें कोई इसमें मसला नज़र नहीं ना आ रहा तो यकीनन तुम में कोई मसला है। इस्लामाबाद आके तो तुम्हारा जहन कुछ ज़्यादा ही गंदा हो गया।
ताई जी ज़माना अब चेंज हो गया है, ये छोटी छोटी बातें इतनी मैटर नहीं करती।
ये मैटर टमाटर ना मुझे मत समझाओ, ये हमारे जो रीत रिवाज है ना, ये हमारे बुज़ुर्गों के ज़माने से चलते आ रहे हैं और तुम क्या चाहते हो तुम्हारी खातिर हम ये तब्दील कर दें?
ताई जी देखें, एक नस्ल की जहालत दूसरी नस्ल की रिवायत और तीसरी नस्ल का अकीदा बन जाती है।
हाय, अकीदा से याद आया, वो जो बाजी मजीदा नहीं थी सुपारी भराने वाली, उसके बंदे ने दूजा ब्याह कर लिया।
हाँ हाँ।
लाओ साहब।
यार आपको लोगों के घरों में इतनी दिलचस्पी क्यों है?
दिलचस्पी नहीं है बेटा, मैं तो सिर्फ अपनी तरफ से ध्यान रखती हूँ, लेकिन आजकल का ज़माना ही बेटा कुछ ऐसा आ गया, किसी से उसका हाल भी पूछ लो तो आगे से लड़ने लग जाता है।
नहीं, हाल पूछने पे कौन लड़ता है यार?
ले, उस दिन मैं बाजी रुखसाना के घर गई, उसके बेटे की शादी हुई थी, मैंने मुबारकबाद दी और पूछा ये बताएं कि खुशखबरी कब आएगी। ले, मेरी बात का तो मुहरा ही नहीं बना गई, ये कोई अखलाकियत है?
नहीं तो आप उनके घर कब गई थी?
वलीमे वाले दिन।
का खौफ करो यार, कोई उनको थोड़ा सा स्पेस तो दो यार, हनीमून पे तो जाने दो उनको।
तो चले जाए हनीमून पे, मैं कौन सा उनकी गाड़ी के आगे लेटी हूँ। भलाई का तो ज़माना ही नहीं रहा, इनका रिश्ता मैंने कराया था, मैंने।
कौन सा एहसान कर दिया आपने उस पर?
ले, एहसान की बात करते हो, इनके बेटों को तो कोई राह चलते हुए रास्ता भी ना दे, मैंने इनको रिश्ता करवा के दिया, वो भी इतनी बड़ी फैमिली में। अपडेट लेने का तो हक बनता है ना मेरा। फिर
नहीं कहना आप अपडेट लेना, कुछ इस तरह अपडेट ले लें कि बच्ची खुश है, सब कुछ अच्छे से हो गया, बच्ची राज़ी है, सेटल हो गई है, ये भी तो एक तरीका है ना अपडेट लेने का।
यही पूछना था बस, मैं ज़रा ना गैर महसूस तरीके से पूछ रही थी, क्योंकि जो बच्चा होता है ना वो मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत को स्ट्रॉन्ग करता है।
लेकिन मैंने एक kaamwali का पॉडकास्ट किया था, उसके नौ बच्चे थे, फिर भी वो कह रही थी कि मुझे सच्चा प्यार नहीं मिला।
मेरा तजर्बा कहता है कि झूठ बोल दी होनी है कमीनी किसी थां दी ना होवे ता। जब मैंने रिश्ते करवाना शुरू किए थे ना, तब मेरे मोहल्ले की आबादी थी दस हज़ार और अब अल्हम्दुलिल्लाह मेरे मोहल्ले की आबादी है पच्चीस हज़ार। बेशक जाके यूनियन कौंसिल का रजिस्टर चेक कर लो अगर मेरे पे यकीन नहीं है।
नहीं तो इसमें आपका क्या कमाल है?
सारा मेरा ही तो कमाल है, मैं जाके ऐसा प्रेशर डालती हूँ जिसने एक बच्चा करना होता है ना, तीन चार बच्चे कर लेता है प्रेशर में आकर।
ओ सोसाइटी प्रेशर, आप पूरी सोसाइटी पे भारी है यानी कि।
हाँ जी ऐसी है। मज़े की बात बताऊँ, जिनकी नई नई शादी होती है ना, मुझे तो उनकी डेट्स भी याद रहती हैं। हर महीने जाके पूछती हूँ, हाँ जी बाजी के बढ़िया, किसी सुनिया तो नहीं।
ये कोई अच्छी बात नहीं है, कोई फ़ख्र वाली बात नहीं है।
ले, फ़ख्र वाली बात क्यों नहीं है, मुझे अल्लाह ने इल्म भी बड़ा दिया।
क्या इल्म दिया?
मैं तो औरत का पेट देख के बता देती हूँ कि मुंडा या कुड़ी है। अगर तो औरत का पेट फुटबॉल की तरह हो ना तो लड़की होती है, लेकिन अगर दवाने की तरह हो ना वो ऐसे करके, तो फिर लड़का होता है।
फिर ये डॉक्टर अपनी अल्ट्रासाउंड मशीनें आग में फेंक दें जाके,
नहीं नहीं, फेंकनी क्यों है, वो भी उनकी रोज़ी रोटी है। लेकिन मशीन में गलती की गुंजाइश हो सकती है, लेकिन मेरे अंदाजे में ऐसा नहीं हो सकता।
यानी कि आपके मोहल्ले में कोई भी बंदा शादी करके फंस जाता है।
ले कवारों का तो ज़्यादा जीना हराम करती हूँ पूछ पूछ के कि कब है तुम्हारी शादी, कब है तुम्हारी शादी, मैं कराऊँ रिश्ता। वो तो मेरे से इतना ज़्यादा डरते हैं कि जब भी मुझे देखते हैं ना तो अपना रास्ता ही बदल लेते हैं।
तो बाय यार कसम।
ओए तुम्हारी शादी हुई भी है?
हाँ जी मेरी शादी हुई अल्हम्दुलिल्लाह।
अच्छा, बच्चे कितने हैं तुम्हारे? बताओ बताओ बताओ, बच्चे कितने हैं?
आप दुआ करें बस, अल्लाह खैर रखे।
देखो कभी कभी ना दुआ के साथ दवा की भी ज़रूरत होती है। मेरा एक बहुत अच्छा हकीम वाकिफ़ है, मेरा नाम लेना, रायत मिल जाएगी, ज़रूर जाना। नंबर लिखो, नंबर नंबर।
यार अच्छा चलें, छोड़ें इस बात को, टॉपिक चेंज।
चले बाद में, बाद में मैं लिख के दे जाऊंगी, ठीक है, बाद में ले लेना।
आपने कमीशन तो नहीं तय किया उसके साथ?
अरे नहीं नहीं नहीं, बाद में नंबर ले लेना। होता है होता है, शर्माते थे।
यार चले छोड़ें, let's just change the topic, time वैसे शॉर्ट है हमारे पास।
टाइम टाइम क्यों होया? मैं एक कॉल करनी सी। हेलो, हैं की कह दे है झूठ है, कल ते चंगा भला सी।
एवरीथिंग ओके?
अंतर जानी कहती है बैलेंस मुੱਕ गया, कमीनी किसी थां दी ना होवे ते। चलो कोई गल नहीं, मैं व्हाट्सएप ते कर लैं।
वैसे कॉल किसको करनी थी? आप मेरे फ़ोन से कर लें किसी को।
नहीं, कॉल ही रख अपने नॉन पीटी है आईफोन। मैं कॉल करनी सी शमाइला।
शमाइला कौन?
शमाइला kaamwali है ना। अब मेरे मोहल्ले में कुछ घर ऐसे हैं जहाँ पे मैं ना बैन हूँ, मतलब मैं उनके घर जा नहीं सकती, तो फिर जो है ना शमाइला kaamwali उनके घर में जाके काम करती है और वहाँ की सारी चुगलियाँ आके फिर मुझे बता देती है।
आपको शर्म नहीं आती?
नहीं, शर्म तो मुझे बहुत आती है, लेकिन जब मेरी शमाइला का व्हाट्सएप आता है ना मुझे, तो मेरी सारी शर्म मुक जाती है।
अच्छा <laughs> व्हाट्सएप से याद आया कि आप मुझे मुझे गुड मॉर्निंग वाले मैसेज क्यों करती हैं?
गुड मॉर्निंग के मैसेज तो मैं सारों को करती हूँ, सारे मोहल्ले की औरतों को, लेकिन वो अलग बात है, मेरा कोई मैसेज पढ़ता ही नहीं है। फिर मैंने सोचा पुराने ज़माने वाली टेक्नोलॉजी ठीक है, सारों के घरों में जाना और उनके बूहे पान के कहना की हाल है, ठीक हो, कैसे हो, क्या हाल है।
अच्छा चलिए मुझे आखिरी सवाल का जवाब दें कि आप लोगों के घरों में जब जाती हैं, दो दो घंटे वहाँ बैठ के गपशप लगाती हैं, लेकिन जाते वक्त आधा पौना घंटा आप दरवाजे पे क्यों खड़ी होती हैं?
ओए जाहिल इंसान, इसको बुआ मीटिंग कहते हैं, इतना नहीं पता अब तुझे बेटा।
बुआ मीटिंग?
घर के अंदर बेटा समझा करो बहू होती है, तुम्हें नहीं पता आजकल की बहुएं कैसी होती हैं।
आजकल तो सास बहू के आगे एक चूं चाक भी नहीं कर सकती। फिर इधर उधर की बातें ना कर कुर के सास आती है हमें छोड़ने के लिए दरवाजे तक।
ओके।
वहाँ पे आके तो सारी बातें निकलती हैं कि बहू ने कितना नाक में दम कर रखा है, हस्बैंड को उंगलियों पे नचा रही है, रात को बारह बारह बजे तक जागती है, इतना लेट सोती है और सुबह दो दो बजे तक उठती है, ना खाना बनाती है, ना घर की सफाई करती है, ना कपड़े धोती है, ना कुछ करती है, अपने अपने मियाँ तक का कोई काम नहीं करती वो।
हाँ।
और फिर वहाँ पे सास हमारे सामने रोती है कि मेरा बेटा तो छीन ही लिया इसने।
तो ये सारी बातें वहाँ पे खड़े के होती हैं।
हाँ, चस आ जाती है बुआ मीटिंग की सच में।
तो नाज़रीन ये थी आज की हमारी बुआ मीट, अ, मेरा मतलब है कि podcastic. उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आई होगी। दोस्तों मोहल्लेदारी और हमसायागिरी के हक़ में जितना बोला जाए कम है, लेकिन एक होता है दखल अंदाजी, किसी की चार दीवारी में घुसना और झांकना कि वहाँ पर क्या हो रहा है, ये बहुत ही गैर इखलाकी हरकत है। अल्लाह हमें ऐसी आंटियों से महफूज रखे। अपने चस्के की खातर, अपनी टी की खातर किसी की प्राइवेसी को इन्वेड करना दीनी और दुनियावी दोनों लिहाज से बहुत ही फिटे मुँह हरकत है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको आज का podcastic पसंद आया होगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह अगले पॉडकास्ट में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।
ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਹੋ ਗਿਆ, ਕਰ ਲਈ ਬਕਵਾਸ, ਆ ਗਿਆ ਆਰਾਮ, ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਛੋੜ। ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੁਜ਼ੈਫਾ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋਇਆ ਹੈ?
<laughs> नहीं यार, वो तो अभी बच्चा है, 20 साल उसकी एज है सारी।
हाय अल्लाह, ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਤੇ सिर्फ 20 साल ਦਾ। मैं तो उसके लिए 40 साल की बेवा का रिश्ता लेके आई हूँ।
भाई कैसी बातें कर रही हैं यार, कोई स्टैंडर्ड का ख्याल रखें यार।
स्टैंडर्ड छोड़, कुड़ी बहुत अमीर है।
मुझे मंजूर है।
ਲੈ ਮੰਨ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਬੜੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਸੂਟ ਬਣਦਾ ਹੈ।